कि बच्चों हम लोग पढ़ रहें गती के नियम और आज का हमारा टोपिक है समवेक संरक्षन नियम यानी की मोमेंटम कंजर्वेशन लो वैसे समवेक क्या होता है इसके बारे में हम लोग लास वीडियो में अच्छे से डिसकस कर चुके हैं जहां हमने न्यूटन सर के गती के तीन नियम पढ़े थे याद आ रहा है कुछ वहाँ हमने समवेक की बात करी थी और हमने बताया भी था कि समवेक क्या होता है ठीक है इसकी हमें जोरत क्यों पढ़ी इसका यूज आता है ये सब चीजे हम लोग वहाँ पे डिसकस कर चुके हैं तो जिन बच्चों ने वो वी करी तीन वहां मैंने कि आपको बताया था कि एसी राशिया जो समय के साथ परीवर्तित रहती है यानि कि समय के साथ उनमें कोई चेंज नहीं आना चाहिए उनसे हमने क्या कहा था सन्रक्षित यानि कि क toothbrush राशिया मतल़ सन्रक्षित राशिया हमने कहा था जहां जैसे हम र הבوس nó Uh यह सारी कि सारी हमारी क्या होती है सन्रक्षित रस्षिया उर्जा के बारे में आप लोगड़ते हैं आ ऌentar कर सकते हो ना ही नश्ठ कर सकते हो क्यवल एक रूप से weak में परिवर्थित कर सकते हो इसलिए हमारी जो उर्जा होती है वो चाय से हमारी जो भी घटना होती हो उसके पहले की हो और घटना के बाद की हो वो टोटल जो उर्जा होती है वो सनरक्षित होती है उसी तरह से हमारा जो समवेग होता है वो घटना के पहले हो चाय बाद में हो दो संवेख बराबर होते हैं या टोटल संवेख होता है वह संरक्षित होता है इस सीज़ को हम आज दो तरीके से प्रूफ करेंगे और यह जो पाथ है यह है बहुत छोटा सा लेकिन बहुत important है क्योंकि यहां से numerical portion बहुत अच्छे से cover up होता है तो आप लोग इसको अच्छे से समझेगा तो heading लगा यह समवेग संरक्षन का नियम आप देखिए हम बात कर रहे हैं समवेग संरक्षन की मैं आप लोगों को पहले भी बता चुक्यूं कि समवेग जो होता है वो एक संरक् टरशी क्या होती है इसके बारे में भी हम डिसकस कर चूके जो समय के साथ परिवर्तित नहीं होती है और सन्रक्षित होने का मतलब हम कैसे भी कर लें कि इनिश्यल मतलब अगर अम संरक्षन क्वार्व क्पड़ रहे हैं तो मतलब यह होगा कि ones you हो जाती है तो क companion में हमारा संवेक क्या हो रहे म्लाचा सब्सक्राइब उतना ही पी इनिशेल होना चाहिए यही समवेग संरक्षन का नियम है ठीक है इनिशेल ही जितना है प्रारंब में जितना है उतना ही बाद में होना चाहिए इट मिन्स क्या हुआ कि समवेग आपका नियत होना चाहिए इसे ही समवेग संरक्षन का नियम कहते हैं अभी हम इसको mathematically भी derive करेंगे वो भी दो तरीके से समवेक की जुरत हमें क्यों पढ़ी ये last वीडियो में हमने अच्छे से discuss किया था याद आ रहा है कुछ कि आप खड़े हो और आपको एक cycle पर एक बच्चा है वो आके टक्कर मारता है तो आपको कम चोट लगती है ऐसे ही अगर एक बारी वहार उसी velocity से आके आपको टक्कर मारे तो आपको बहुत जादा चोट लगेगी तो उसकी पिछे क्या reason था समवेक का ही तो reason था या फिर वो बॉल को catch करने वाला भी एक example था था तो मतलब समवेक की जुरत हमें क्यों पढ़ी इसके लिए आप लोग last वीडियो देखे अगर किसी बच्चे ने वो वीडियो नहीं देखी है अम आते हैं direct हमारे man topic पे हमने Newton का second low पड़ा Newton Sun ने जो second low दिया था वो क्या था F बराबर DP over dt ये था या नहीं obviously था ठीक है अब हम ये कह रहे हैं कि माल लेजिए कि total जो जो भी F क्या था यहाँ पर आरोपित बल था कुल आरोपित बल था न और वो भी कौन सा भाय ये बल तो अगर हम माल ले कि आरोपित जो भी बल है वो 0 है यानि कि F हमारा क्या है 0 है तो बताओ F0 तो इस नियम से क्या हुआ DP over DT भी 0 होगा obviously 0 होगा DT तो 0 में चला गया तो हमारे पास में आ गया DP बराबर 0 अब आपको अच्छे से पता है Intrigation differentiation हमने पड़ा है इसके ओपर एक वीडियो आपको दिया भी गया है कि अगर DP बराबर 0 होता है इसका मतलब होता है कि यह जो quantity है यह constant होती है क्योंकि आप दोनों तरफ integration करोगे जब 0 का integration करोगे तो आपको constant quantity मिलती है यानि कि यहां से हमारा P क्या आ गया constant और यही तो हम कह रहे है कि समवेग जो होता है वो नियत होता है ठीक है तो बताओ यह proof हुआ नहीं हुआ हो गया यानि कि हम क्या कह सकते है कि यदि किसी वस्तू पर आरोपित भाईये बल 0 है तो वस्तू का जो समवेग होता है वो constant यानि कि नियत या फिर दूसरी language में हम इसे physics की language में हम कहेंगे सन्रक्षित होता है और इसे ही समवेग सन्रक्षन का नियम कहते है आया समझ में या फिर दूसरी definition आप ऐसे भी दे सकते हो कि किसी वस्तू पर प्रारंब में जितना समवेग है उसका अंतिम समवेग दोनों आपस में बराबर होते है यानि कि टोटल जो समवेग होता है वो सन्रक्षित होता है यही हमारा समवेग सन्रक्षन नियम कहलाता है ओके बच्चों आप देखिए अनोनिय किर्या करने वाले कणों के किसी व्युक्त निकाय का कुल समवेग सन्रक्षित रहता है इट मींज ये कि अगर कोई particles है वो कुछ किरिया कर रहे हैं तो उसका जो total समवेग होगा वो सनरक्षित होगा मतलब वो ही जो मैंने अभी बताया initial बराबर final आप देखिए mathematical form में हम इसको लिखना चाह रहे हैं तो हम क्या माल लेते हैं कि दो particle है हमारे पास में A और B जिनके सम समवेग मतलब initially PA और PB तता यह दोनों particle आपस में टकराएं पहले ऐसे हैं ठीक है फिर यह वापस में टकराएंगे PA हो गया और यह हो गया PB फिर यह जब आपस में टकराते हैं तो इनके समवेग हो गए PA डैश और PB डैश ठीक है अब देखिए तो हम क्या लिख सकते हैं वही न्यूटन के सैकेंड नियम से सैकेंड नियम क्या है एफ बराबर DP ओवर DT है या नहीं यहां से एफ इंटू डी एफ एफ एबी डेल्टा टी लिख दिया A B का मतलब क्या है B के द्वारा A पर लगाए गया बल ठीक है एफ एफ एबी हो गया अब देखिए यह कितना हो गय अगया आपको डेल्टा पी लिखने डेल्टा पी का मतलब क्या है इसका पहले कितना था और बाद में कितना होगे न दुनों का अंतर तो बाद में हो गया पी-एफ बी लिख दिया ठीक है यह कितना अगया पीवी डश माइनस पीवी आप देखो न्यूटन का थार्ड लों तो दूसरी वाली वस्तू पर उतना ही बल लगाएगी लेकिन विप्री दिशा में लगाएगी तो अगर एपर बल लगा रहा है तो बी भी तो एपर बल लगाएगा और दोनों एट टाइम ही लगाता है यह चीज हम लोग लास वीडियो में बहुत अच्छे से डिसकस कर चु बस इनकी डायरेक्शन क्या होती है अपोजिट और परिमान होता है समार तो मैं ऐसे लिख सकते हूं ओवियसली लिख सकते हैं वैल्यू पुट कर दीजिए यह वैल्यू पुट कर दीजिए अब इनिशियल समवे को एक जगा रख दीजिए फाइनल को एक जगा तो यह तो हमारा क्या होता है समवेग संद्रक्षन का नियम और भी हम इसको दूसरे तरीके से भी करेंगे तो इस तरह से अपगति कहए अब जो प्रौकति के अब वटकिक है लेकिन अभी इनिशेली ये रखा हुआ है गती नहीं कर रहा है, it means इसका वीग जिरो, वीग जिरो मतलब इसका पी इनिशल कितना होगा, जिरो, आप देखो, मैंने मान लिया कि रोकेट जो है, उसका दरविमान तो है, कैपिटल एम, और रोकेट के पीछे से जो दुआ निकलती है, निकलती है ना, उसका दरविमान मैं बने मान लिया है, तो अभी दुआ यह दूआ भी नहीं निकल रही है, इसलिए इसका वेग, समॉल, वी जिरो, रोकेट भी इसतिर है, इसलिए इसका जो वेग है, कैपिटल वी, वह भी जिरो, है या नहीं, है, ठीक है, आप देखो, यानि कि, पी इनिशल कि रोकेट का जो सम्वेग है वो 0 है इट मिन्स क्या हुआ सम्वेग सनलक्षन नियम हमारा ये कहता है कि अगर इनिशेल 0 है तो final भी 0 होना चाहिए तो बस P initial बराबर हम P final करेंगे अब P initial 0 है तो P final भी 0 के बराबर होना चाहिए अब rocket ने चलना शुरू कर दिया जब वो चलेगा तो उसके पीछे से fuel निकलेगा अब rocket गती कैसे करता है आपको ये भी पता है Newton के 3rd low से जो मैंने आपको समझाय था समझाय था ना कि ये जो rocket जो है इस fuel के उपर पीछे के और बल लगा रहा है तो ये fuel भी क्या करेगा उतने ही परिमान का विप्टी दिशा में रोकेट के उपर बल लगाएगा जिसकी वज़े से रोकेट आगे की और गती करता है ये तो समझ में आ रहा है अब बताओ पी फाइनल कितना होगा पी फाइनल होगा इन दोनो fuel fuel मतलब जो गैस निकल रही है वो और जो रोकेट है उसका टोटल समझ में कितना होगा अगर मैं रोकेट की बात करूँ मान लो कि जब ही चलना शुरू करता है तो इसका विड़ेश है और इसका स्मॉल विड़ेश है तो बताओ क्या होगा एम विड़ेश प्लस स्मॉल एम स्मॉल विड़ेश और बताओ यह भी जीरो होना चाहिए या नहीं तो बस यहां से आपको किसी भी चीज की वैल्यू पुछे जा सकती है नियूमेरिकल में जैसे वो पूछ ले स्मॉल विड़ेश बताएए तो आप यहां से निकाल लेंगे या फिर कैपिटल विड़ेश बताएए तो आप यहां से निकाल लेंगे ठीक है तो इस तरह से हम समवेक संडरक्शन लियम को यूज करके हमारी प्रॉबलम सॉल्व करते हैं हम करें के क्यूशन जब हम थोड़ा थोड़ा समझ में आने लग जाए कि हमें किस तरह से इसको यूज करना है ओके बच्चों इसी तरह से गोली को दागना जब आप बंदूक से गोली चलाते हो थडलो तो लगता है यह लगता है ठीक है इसके अलावा यह समवेक संरक्षन पर भी है बैशुरुवात में बंदूक स्तिर है तो बंदूक का द्रवेमान तो कुछ होगा गोली का भी कुछ होगा बंदूक का वेक भी 0 है और गोली जो चल रही है उसका भी 0 यानि कि initially समवेक 0 है तो गोली चलाने के बाद भी हमारा समवेक क्या होना चीज जीरो वैसे वस यही equation निकल के आएगी ठीक है और इसी से हम अपनी problem solve कर सकते हैं तो यह समवेक संरक्षन के कुछ examples है ओके बच्चो चली अब बात करते हैं कि इसी सीच को बचज़े से मां लिए कि मेरे पास दो बॉल है यह और बी ओनको नजर आ रहिए ना रैड और यह यह कोई दो बॉल है और बी इसका दरवयमान है म में और इसका दरवयमान है और प्राराम में क्या है इसकी वैलोसिटी आपको मैंने बताया था कि हम नॉर्मली प्रारंबिक जो वेगा उसको स्मॉल यू से लिखेंगे और जो अंतिम वेग होता है उसको स्मॉल वी से बताया था ना प्रारंबिक में इसका वेगा यू है और इसका वेगा यू भी दुनों चल रही है, दो ब क्योंकि दोनों एक ही दिशा में गति कर रही है, इट मींज एक टाइम पर ये एक दूसरे से टकराएगी, तो ये हो गया टकर के समय, इन दोनों ने टकराया, टकराया तो न्यूटन का थर्ड लो लगेगा, ठीक है, एक ही टाइम पर ये बॉल, इसके उपर जो फोर्स लगाएगी इस डाइरेक्शन में, तो ये बॉल भी तो इसके उपर लगाएगी, ये भी तो बोलेगी मैं, मैं भी तो बल लगाऊंगी, क्योंकि न्यूटन सरका थर्ड लो काम करेगा यहां पर, तो इसके द्वारा लगने वाला बल अपोजिट में होगा, बट दोनों का परिमान समान होगा, और दोनों एक ही टाइम पर होगे, फिर क्या हुआ, टकराई, टकराने के बाद क्या होगा, दोनों वापस से कुछ भी कंडिशन हो सकती है, या तो दोनों एक साथ चलें, ठीक है, दोनों एक साथ मिलती वे चल सकती है, या एक आगे एक पीछे चले या दोनों अलग लग दिशों में कती करें कुछ भी हो सकता है हमको यह कंडिशन लेके चल रहे है कि टकराने के बाद इसका वेग हो गया VA इसका वेग हो गया VB अब एक चीछ आप मुझे बताइए कि क्या जब दो पार्टिकल आपस में टकर करत तो उनका मास यानि कि दरवेमान चेंज होता है कभी देखा है कि दो पार्टिकल टक्कर कर रहें तो उन्होंने एक डूसरे ने अपना मास दे दिया वे एक दूसरे को नहीं ना मास तो वही रहता जो पहले था तो आहम में और मास रहे गए रहेगा बाद में भी रहे गए बस इनके वेग चेंज हो गए, डेफिनेटली हो गए, हो सकता है, एक फास्ट एक स्लो, या एक रुख जाए, एक चलने लग जाए, या दोनों एक समान वेग से गत्ती करें, कुछ भी कर सकते हैं, हमने एक नॉर्मल केस ले लिया, कि इसके वैलोसिटी है वी ए और इसके वैल तो चैटकर के पहले हो, दोनों के सेम ही रहेंगे, अब देखिए, न्यूटन सरकात हर्ड लोग क्या कहता है, कि FAB बराबर माइनस FBA, माइनस क्यों है, यह सीज में आप कभी भी गलती मत करना, यहां हमेशा माइनस आएगा, अगर आप F को वैक्टर फोर्म में लिख रहे ह हैं, ओके, यह चीज आप लोग हमेशे ध्यान देखना, अकसर बच्ची यहीं गलती करते हैं, और यहां गलती करने की वज़े से उनका पूरा डैरिविशन समझ लो, चैन्यूमेरिकल समझ लो, पूरा गलत हो जाता है, सब कुछ आते आते भी, हमारी छोटी से मिस्टैक की वज़े से हमारा पूरा क्यूशन गलत हो जाता है, तो यहां गलती नहीं गरनी है, अब बताओ, एफ जो होता है, वो क्या होता है, एफ हम जानते है, न्यूटन सन नहीं दिया था, में होता है, निकाला था न हमने, और ए क्या होता है, ए होता है, डीवी ओवर डीटी, होता परिवर्थन हुआ पहले था यूए और वाद में हो गया विये तो कितना परिवर्थन आया विये माइनस यूए और मैंने माल लिया कि यह समय T1 पर है जबकि अभी T1 और T2 बराबर होंगे क्योंकि यह चीज हम जानते हैं न्यूटन सर्ण ने जो थर्ड लो दिया था वहां उन्होंने सीज को बहुत अच्छे से क्लियर करके चला था कि यह एक ही समय पर होते हैं समय अलग नहीं होता है बस वस्तुए अलग होती है इसके वेग में परिवर्तन क्या हुआ यूबी है और वीबी है तो वीबी माइनस यूबी और टीटू अब यहां T1 और टीटू बराबर होंगे क्योंकि न्यूटन सर्ण ने यह बताया था कि एक ही समय पर यह दोनों चीजे होती है तो टीवन यह कर जाएंगे अब बता ंगे और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा एमधी यूबी आया नहीं अब क्या करना हूए मतलब जो वीए वीवी वाली डंबसे उनको एक जगा रख दीजिए और ए और यूए और यूभी वाली डंबे इसका यूपी तो ये टोटल इनिशियल समवेग रा शी और यह प्रूफ करना था तो बच्चों समवेग सराशनियम आपको समझ में आया जब भी आपको समवेग सररक्षनयम लगाना वह तो बस आप इतना देखिए कि उसका प्रारंबिक समवे कितना है उसका अंतिम कितना है और उसको उन दोनों को बराबर रख दीचिए अपने आप आपको जो भी नुमरिकल होगा या जो भी क्यूशन आपको दिया हुआ होगा वो सॉल्व हो जाएगा अब इसमें एक छोटा सा टॉपिक और है थोड़ा सा नौट है जो आप लोग ध्यान रखिएगा कि यदि F1 और F2 किसी कंड पर लगने वाले दो बल है कोई कंड है जिसके ओपर F1 और F2 दो बल लग रहे हैं तो साम में अवस्ता बहुत पर क्यूशन आता है कि देदे का की ए प्रीत या फिर इसको दूसरी तरीके से भी हम लिख सकते हैं वो क्या कि इसके उपर लगने वाले जितने भी बल है वो उन सब का योग 0 के बराबर है यह क्वेशन करने के हिसाब से नोट है तो इसको भी आप थोड़ा बहुत ध्यान रखिएगा अब माल लो उसके उपर 3 लग रहे हैं और सामने वहस्ता के लिए बताओ क्या शर्त होगी एफ वन वैक्टर एव उन प्लस वैक्टर एफ टू प्लस वैक्टर एफ त्री बराबर जीर तो यह चीज आप लोग ध्यान रखिएगा अब आगर दो फोर्च तो इस तरह से लगेंगे भै सामने वह सामने लेकिन जैसे ही मैंने उठा लिया इत्मिन सब क्या हुआ यह उपर क्यों गती करा यानि कि नीचे लगने वाला फोर्स कम हो गया और मेरे द्वारा लगाया जो बल है वह ज्यादा हो गया इसलिए उपर गती कर रहा है और मैं इसको नीचे चोड़ दूंगी तो क्या होगा नीचे लगने वाला जो भी ग्रेविटेशन होगा वो ज्यादा होगा जिसकी वज़े से यह नीचे चला जाएगा यानि कि सामने अवस्ता के लिए इस तरह से होना चाहिए और तीन डायग्राम हो तो आप इससे भी यहां से क्या करिए एफ फ्री को इधर ले जाए यानि कि यह दोन अगर एक डायरेक्शन में तो यह इनके विप्रीट तो यह इनके विप्रीट और यह इसी से निकला है ओके बच्चों तो इसी के साथ हमारा समवेक सर्रक्षन नियम है वो टॉपिक खतम होता है लेकिन यह बहुत बहुत इंपोर्टन टॉपिक है क्योंकि यहां से क्वेशन जरूर आते हैं तो आप लोग यह वाला वीडियो और इससे जो पहले वाला वीडियो था नियुटन सर के नियम उन वीडियो को मेरे कहने से दुबारा जरूर देखिएगा और उनके कॉंसेप्ट को समझत सब्सक्राइब करें अगर आपसे हो जाते हैं बहुत अच्छी बात है नहीं होते हैं तो कोई बात नहीं है हम क्योशन करेंगे लेकिन आप खुछ से भी ट्राइक करते रही है क्योंकि जितनी प्रैक्टिस करोगे फीजिक्स उतिनी ही स्ट्रॉंग बनेगी और फीजिक्स मतलब एक तो होता है कि हम किसी चीज को नॉर्मली पढ़ रहे हैं ठीक है पढ़ते हम सब कुछ हैं लेकिन इंट्रेस्ट लेके पढ़ना मतलब कि उसमें बिल्कुल खो जाना कि हां वास्ता में और जब तक आप किसी चीज में बिल्कुल गहराई तक जाके नहीं पढ़ोगे तब तक आपको वह सब्जेक इंट्रेस्टिंग नहीं लगेगा तो फीजिक्स तो वैसे इतना इंट्रेस्टिंग सब्जेक्ट है क्योंकि यहां तो हर जगए कॉंसेप्ट काम में आते हैं आपको रटने वाली या भूलने वाली कोई चीज होती नहीं है सारी चीज आप द